हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अमन और आप देख रहे हैं MotorByte. आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक ज़बरदस्त वीडियो। ये है महिंद्रा की Scorpio N top model Z eight L variant petrol manual. गाड़ी में बैठने के बाद जो आपको फील आता है वो इतना ज़बरदस्त है कि आपको लगेगा कि आप किसी प्रीमियम सेगमेंट की गाड़ी में बैठे हैं। हालांकि ये सेगमेंट जो है वो डी सेगमेंट को कम्पीट करता है। इसकी प्राइसिंग भी जो है वो डी सेगमेंट की प्राइसिंग से कम है, लेकिन इसकी जो प्रीमियमनेस है वो पूरी आपको मिलेगी। यहाँ पर आपको टॉप में जो है वो हार्ड प्लास्टिक मिलेगा, लेकिन इस प्लास्टिक की क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त है। यहाँ पर आपको जो है वो सिल्वर लाइनिंग मिल जाएगी पूरे सेंटर कंसोल के बाउंड्री पे। अगर हम सेंटर में बात करें तो यहाँ पे एट इंचज़ का आपको इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाएगा, जैसे कि X U V seven hundred में लॉन्च किया गया था, बिल्कुल सेम वही है। इसका फेदर लाइट स्टीयरिंग है, ये कंपनी क्लेम कर रही है, बहुत ही लाइट वेट है। डी कट स्टीयरिंग है, यहाँ पे आपको सिल्वर की जो लाइनिंग मिल जाएगी, सेंटर में आपको पियानो ब्लैक की फिनिश मिल जाएगी। मैट लुक के साथ आपको यहाँ पर लेदर रैप्ड स्टीयरिंग मिलेगा। अगर हम सेंटर में देखें तो आपको महिंद्रा का लोगो मिल जाएगा, राइट साइड में आपको क्रूज कंट्रोल्स मिल जाएंगे, साथ में ही आपको एम आई डी के बटन्स भी मिल जाएंगे। अगर आप एम आई डी के ऑप्शंस देखना चाहते हैं तो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। बहुत सारे फीचर्स हैं, रेन सेंसिंग वाइपर्स और ऑटो हेडलैम्प्स की ऑप्शन से आपको इस वेरिएंट में मिल जाती है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये टिल्ट हो रहा है, बट ये टेलीस्कोपिक स्टीयरिंग नहीं है, यानी कि आपको यहाँ पर टेलीस्कोप को टेलीस्कोपिक स्टीयरिंग ऑप्शन नहीं मिलेगा। अगर हम इसके साउंड सिस्टम की बात करें तो आपको 12 स्पीकर साउंड सिस्टम यहाँ पे सोनी की तरफ से मिल जाता है। सेंटर में आप देख सकते हैं कि आपको सबवूफर मिल जाएगा, जो कि जिसके ऊपर सोनी की बैजिंग है। बाकी चारों दरवाज़ों में आपको स्पीकर्स मिल जाएंगे। ऊपर आपको टॉप में भी यहाँ पर एक स्पीकर मिल जाएगा और दरवाज़ों में यहाँ पर आपको ट्विटर्स मिल जाएंगे। तो टोटल 12 स्पीकर सिस्टम आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है, जिसकी साउंड क्वालिटी डिसेंट है। यहाँ पर आपको ग्रैब हैंडल मिल जाएगा। यहाँ पर आपको ये जो फिनिश है ये लेदर जो आपको सॉफ्ट टच फिनिश दी गई है, जिसमें आपको Scorpio N की बैजिंग भी मिल जाएगी। लेकिन डोर्स में अगर हम बात करें तो ये वाली जो चीज़ है ये प्लास्टिक है, ये आपको सॉफ्ट टच मिलेगा, जहाँ पे आपको बेसिकली अपना हाथ रख सकते हैं। यहाँ ऊपर बात करें तो I R I R V M भी आपको जो है वो मैनुअल I R V M मिलता है, ऑटो डिमिंग I R V M की ऑप्शन आपको यहाँ नहीं आती है। सेंटर में आपको जो है वो अपने सन ग्लासेस रखने की ऑप्शन मिल जाती है। ये आपको जो है एल ई डी बल्ब्स मिल जाते हैं कैबिनेट लाइट के लिए। यहाँ पर वैनिटी मिरर नहीं मिलता है, लेकिन पैसेंजर साइड पे आपको वैनिटी मिरर भी मिलता है और ऊपर लाइट भी मिलती है, तो ये एक अच्छी चीज़ है। बाकी एक चीज़ जो यहाँ पर नोटिसेबल है वो ये है इसकी हाइट। हाइट आपकी जो है वो अच्छी खासी हाइट मिल जाती है। उसके बाद बात करते हैं सबसे इम्पॉर्टेंट फीचर की, जो है इसकी सनरूफ। इसका इंतज़ार था बहुत से लोगों को और फाइनली महिंद्रा ने scorpio में सनरूफ भी दे दी है। ये सनरूफ का साइज़ बहुत अच्छा है। आप बेसिकली देख सकते हैं कि इसका जो इलेक्ट्रिकली जो कंट्रोल्ड सनरूफ है और इसकी जो लेंथ है वो अच्छी खासी डिसेंट लेंथ है। एक एडल्ट भी इसमें से आराम से बाहर निकल सकता है और विड्थ तो बहुत ही ज़बरदस्त है। तो नीचे आपको जो यहाँ पर है पैसेंजर एयरबैग्स को ऑन और ऑफ करने की ऑप्शन मिल जाती है। साथ ही में आपको यहाँ पर दो यूएसबी पोर्ट्स मिल जाएंगे। ये दोनों यूएसबी पोर्ट्स जो हैं ये टाइप ए हैं, टाइप सी इनमें से कोई भी नहीं है। अगर सेंटर कंसोल की बात करें तो ये मैनुअल गाड़ी है, इसलिए आपको सिक्स स्पीड यहाँ पर गियर बॉक्स मिल जाता है। ये आपका जो है वो पा, पार्किंग ब्रेक है। सेंटर में आपको कीज़ वगैरह रखने के साथ साथ दो कप होल्डर मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है हैंड रेस्ट। हैंड रेस्ट यहाँ पे मिल जाता है। हैंड रेस्ट के नीचे आपको छोटा सा एक स्पेस भी मिल जाएगा जहाँ पे आप छोटा मोटा सामान अपना रख सकते हैं। लेकिन ये हैंड रेस्ट जो है वो स्लाइडिंग नहीं है, ये फिक्स हैंड सेट हैंड रेस्ट है। अब बात करते हैं इसकी रियर सीट्स की। रियर सीट्स में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको अट्ठाईस सौ सत्ताईस सौ पचास एम एम का व्हील बेस मिल जाता है, जिसकी वजह से आपको रियर जो सेकंड रो सीट्स हैं वहाँ पे अच्छा खासा लेग स्पेस मिलेगा। यहाँ पर अगर हम दरवाज़ों की बात करें तो दरवाजे में सेम उसी तरीके का आपको ड्यूअल टोन यहाँ पे फिनिश मिल जाएगी। और सीट्स की बात करें तो ब्लैक और कॉफ़ी में आपको कॉम्बिनेशन में ड्यूअल टोन में यहाँ पर सीट्स मिल जाएंगी। अगर आपकी हाइट फाइव सेवन, फाइव टेन या सिक्स फीट के आसपास है तो आपको किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। जो आपको अंडर थाई सपोर्ट है वो बहुत ज़बरदस्त मिलेगा। सेंटर कंसोल में आपको रियर एसी वेंट्स मिल जाएंगे विद सिल्वर लाइनिंग ट्रीटमेंट। यहाँ पे कॉर्नर्स में आपको सिल्वर लाइनिंग मिल जाएगी। सेंटर में आपको एक ब्लोअर नॉब मिल जाएगा जहाँ से आप ब्लोअर की स्पीड को जो है वो कंट्रोल कर सकते हैं और एक टाइप सी का पोर्ट मिल जाएगा। आर्म रेस्ट में आपको दो कप होल्डर्स मिल जाएंगे। और अगर आप यहाँ पर देखें स्पेस की बात करें तो तीन एडल्ट्स यहाँ पर आराम से बैठ सकते हैं। हम्प जहाँ पे बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत मिनिमम सा हम्प है, जिसकी वजह से सेंटर में बैठे हुए बंदे को बहुत ज़्यादा इशू नहीं आएगा। सेंटर सीट में आपको किसी तरीके का हेडरेस्ट जो है वो नहीं मिलेगा। अब इसके Additional features की बात करें तो यहाँ पर आपको एक एलईडी सेटअप मिल जाता है जिसमें चार एलईडीज लगी हैं, तो सिक्स एयरबैग्स के साथ ये वेरिएंट जो आता है। पीछे बैठे बंदे के भी हेड स्पेस जो है वो डिसेंट हेड स्पेस यहाँ पे आपको मिलेगा। यहाँ पे आपको थर्ड रो में एंट्री के लिए यहाँ पर एक लीवर दिया जाता है। इस लीवर को आपको जिस प्रेस करना है और सिंगल प्रेस से आप एक हाथ से ही इसको टम्बल डाउन कर सकते हैं और टम्बल डाउन करने के बाद आप पीछे वाली सीट पे एंटर कर जाएंगे। दो तीन चीज़ें हैं जो मैं मेंशन करना चाहूँगा जो मुझे बैठते के साथ ही फील हुई है। सबसे पहली चीज़ जो है ये अंडर थाई अंडर थाई सपोर्ट बिल्कुल नहीं है, बहुत ही छोटी सीट है। और नॉर्मली जो थर्ड रो की सीट से बनाई जाती हैं वो बच्चों के लिए बनाई जाती हैं, एडल्ट्स के लिए नहीं होती हैं। जो इसकी बैक जो मेरे को लंबर सपोर्ट मिल रहा है, जो पीछे की जो मेरी बैक का सपोर्ट है वो बिल्कुल स्ट्रेट है, 90 डिग्री स्ट्रेट है, हल्का सा भी रिक्लाइन नहीं है। एडजस्टेबल हेडरेस्ट के साथ आपको थोड़ा सा यहाँ पर कंफर्ट जो है वो आपको मिल जाएगा। थर्ड रो में आपको एसी वेंट्स नहीं मिलेंगे। पोर्ट भी आपको जो है टाइप सी या टाइप ए पोर्ट भी यहाँ पर आपको नहीं मिलेगा। एक स्पीकर सिस्टम पीछे भी दिया गया है तो आपको पूरा फील यहाँ लास्ट रो तक मिलेगा। अगर आप आपको उतरना है और आपको आगे कोई सपोर्ट नहीं है तो ऐसा नहीं है कि आप उतर नहीं सकते। आप यहाँ से इसको पुश करेंगे और ये जो है वो आराम से टम्बल डाउन हो जाएगी। यानी कि अगर मैं पीछे बैठा हूँ और उतरना चाहता हूँ तो मैं आराम से इसमें उतर भी सकता हूँ।